मित्रों नमस्कार। आपदा पूर्व तैयारी की अवधि में आपने निश्चित ही कई काम किए होंगे। आपने लोगों को प्रशिक्षण दिया होगा, कुछ उपकरण लगाए होंगे, कुछ संचार व्यवस्थाएं की होंगी, कुछ SOPs बनाए होंगे, प्लान बनाए होंगे, आपके पास डाटा होगा, आपका GIS database हो सकता है। आपने कुछ ऐसे उपाय किए हो सकते हैं जिससे कि आपको तुरंत सूचना मिल पाए। आपके पास SDRF हो सकती है, NDRF के साथ आपका समन्वयन हो सकता है, आपके पास हो सकता है जिला स्तर पर भी रिस्पॉन्स फोर्सेस हों। परंतु इतना सब होने के बाद भी, इतना सब करने के बाद भी आपदाओं पर तो आपका बस है नहीं। संकट को घटित होना है तो होना है। अगर भूकंप आना है, चक्रवात आना है, बाढ़ है, आंधी है, तूफान है, वो घटित हो सकती है। ऐसे में अगर आपकी तैयारियां पूरी हैं, अगर आपने ठीक से काम किया है, तो बहुत संभव है कि आपदा घटित होने से पहले आपको चेतावनी मिल पाए। आप चेतावनी का प्रसारण प्रभावित हो सकने वाले समुदाय तक समय पे कर दें। आपने पहले से आश्रय स्थल चिन्हित किए हैं, आप उन लोगों को आश्रय स्थलों में स्थानांतरित कर सकते हैं। हो सकता है आपने नियमन किया हो, कुछ ऐसी व्यवस्थाएं की हो जहां पर संकटों का प्रभाव है, वहां कोई रह ही नहीं रहा है। इन दोनों ही स्थितियों में ये आपदा से कहीं ज्यादा बस एक घटना बनकर रह जाएगा। परंतु ये भी तो संभव है कि विभिन्न कारणों से वो कुछ टेक्निकल फेलियर हो सकते हैं, टेक्निकल स्नैक्स हो सकते हैं, मानवीय भूल हो सकती है, दूसरी बात हो सकती है जिसकी वजह से आपको समय पर चेतावनी ना मिल पाए या आप चेतावनी का प्रसारण ना कर पाए। हो सकता है आपने मोबाइल फोन के द्वारा चेतावनी प्रसारण करने की व्यवस्था की हो, किसी वजह से वो मोबाइल टावर काम नहीं कर पाता है, तो उस स्थिति में आपकी चेतावनी प्रभावित हो सकने वाले समुदाय तक नहीं पहुंच पाई। परंतु आपने पूर्व तैयारी की अवधि में व्यवस्थाएं की हैं, आपके पास SDRF है, आप सूचना मिलते ही उसे प्रभावित क्षेत्र तक भेज सकते हैं। परंतु ये भी हो सकता है कि विभिन्न कारणों से, हो सकता है मार्ग बाधित हो, मौसम खराब हो, आप SDRF या NDRF को प्रभावित क्षेत्र तक न भेज पाए। परंतु आपने तो गांव स्तर तक भी स्वयं सेवकों को प्रशिक्षण दिया है, वो आपकी अपनी योजना के अंतर्गत हो या फिर NDMA की आपदा मित्र योजना के अंतर्गत। आपने उन्हें कुछ उपकरण भी दिए हैं, संचार के लिए भी कुछ स्थानों पर आपने सैटेलाइट फोन्स दिए हैं। तो बाहर से सहायता आए ना आए, आपदा घटित होते ही आपके जो ये स्वयं सेवक हैं ये अपना काम करना शुरू कर देंगे, ये लोगों को बचाएंगे। इनके पास संचार उपकरण है, ये आपको बताएंगे कि कहाँ पे कितना नुकसान हुआ है। इससे आपको मदद मिलेगी अपनी प्राथमिकताएं तय करने में कि कहाँ SDRF को या NDRF को भेजा जाए, कहाँ ना भेजा जाए, कहाँ पर ज्यादा ऐसे लोग हैं जिनको इवैक्यूएशन की जरूरत है, क्योंकि आपके स्वयंसेवकों ने लोगों का ट्राइज किया है, आपको बता दिया है कि कितने ऐसे व्यक्ति हैं जिनको तत्काल इवैक्यूएट किया जाना जरूरी है। तो आप इस सब की व्यवस्था कर पाएंगे।
आपने पहले से चिन्हित किया है कहाँ पे हेलीपैड है, उसके कोऑर्डिनेट्स आपके पास हैं। आपको मालूम है कि प्रभावित क्षेत्र के पास में कौन कौन से चिकित्सालय हैं, कहाँ पे हॉस्पिटल है, उसके पास क्या रिसोर्सेज हैं। अगर आपको किसी विशिष्ट उपकरण की जरूरत होती है तो आपने पहले से इन्वेंट्री तैयार की है, आपको मालूम है कि कहाँ से उस उपकरण को मंगवाना है, कैसे मंगवाना है। अगर कोई मार्ग बाधित हो जाता है तो आपने पहले से मैपिंग कर रखी है कि अल्टरनेट रूट्स कहाँ से होंगे, आप कैसे जाएंगे, तो आपको आपदा के समय में ज्यादा परेशानियों का सामना नहीं करना पड़ेगा। आप चीजों को समन्वित रूप से कर पाएंगे। आपने पहले से चिन्हित कर रखा है कि अगर आपदा घटित होती है तो कहाँ पर रिलीफ कैंप स्थापित होगा, कौन पानी की व्यवस्था करेगा, कौन खाने की व्यवस्था करेगा, कहाँ से लोगों के लिए आश्रय स्थल बनेगा, कहाँ पे टेंट लगेंगे, टेंट की व्यवस्था कहाँ से होगी, पानी कहाँ से आएगा, चिकित्सा की व्यवस्था कौन करेगा, साफ सफाई की व्यवस्था कौन करेगा। तो हर विभाग को पहले से पता है कि उसे क्या करना है। तो आपदा के समय अफरा तफरी नहीं मचेगी, लोगों के जो कष्ट हैं वो यथासंभव कम हो पाएंगे। और आपदा रिस्पॉन्स की अवधि में जो हम काम करते हैं उसका मुख्य उद्देश्य यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा मानव जीवन बचाया जा सके, परिसंपत्तियां बचाई जा सकें, लोगों को जो होने वाले कष्ट हैं वो बचाए जा सकें। अगर आपने तैयारी पूरी की है, पूर्व तैयारी की अवधि में मेहनत की है, तो आपदा उपरांत की जो रिस्पॉन्स की अवधि है उसमें आपका प्रदर्शन अत्यंत उत्कृष्ट होगा। सेना में कहते हैं कि अगर प्रशिक्षण में आपने खून बहाया है तो आप युद्ध के समय खून बचाएंगे। तो वही स्थिति यहाँ भी है। अगर आपने पहले मेहनत की है तो आपदा उपरांत आपको परेशानियां, आलोचनाएं नहीं झेलनी पड़ेंगी। इसलिए सभी से अपेक्षा है, आपदा प्रबंधन चक्र में सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो पूर्व तैयारी का चक्र है, जिसे हम प्रायः विशेष रूप से जो सरकारी संस्थाएं हैं, सरकारी विभाग हैं, वो इसे हल्के में लेते हैं। उन्हें लगता है कि प्रशिक्षण का कोई मतलब नहीं, जागरूकता कार्यक्रम ऐसे ही होते रहते हैं। वो जो हील हवाली है उससे हमें बाहर निकलने की जरूरत है, अपने माइंडसेट को वो चेंज करने की जरूरत है। हमें समझने की जरूरत है कि जो चेंजेज आते हैं आपदा प्रबंधन में, जो भी चेंज आएगा, क्योंकि आपदा प्रबंधन विशेष रूप से स्वैच्छिक अनुपालन, जो हमारी सुरक्षा की विधियां हैं, आपदा सुरक्षा के जो उपाय हैं, उनका स्वैच्छिक अनुपालन जब लोग करेंगे तभी आपदा सुरक्षा का हमारा एक वातावरण बनेगा, एक कल्चर बनेगा। और इसके लिए लोगों के व्यवहार में, लोगों की मनोवृत्ति में परिवर्तन लाना जरूरी है। लोग जो करते आ रहे हैं उससे बाहर निकालना जरूरी है। जो हमारा कैजुअल एटीट्यूड है उसको बंद करने की जरूरत है। और ऐसा नहीं है कि व्यवहार में परिवर्तन नहीं आता है, परंतु इसके लिए पूर्व तैयारी की अवधि में हमें पूरी निष्ठा से और लगातार काम करना होगा। अब ऐसा नहीं है कि अभी गर्मियां आ रही हैं तो मैं 10 दिन वनाग्नि का एडवर्टीजमेंट निकाल लूं, उसके 2 महीने बाद मानसून आने वाला है तब मैं बाढ़ सुरक्षा उपायों की बात करना शुरू कर दूं, जाड़ा आ रहा है, ठंड शुरू होने वाली है, शीतलहरी है तो मैं ठंड से जो बचने के उपाय हैं उनकी बात करूं।
अगर ऐसा करूंगा तो कोई भी संस्था सफल नहीं हो पाएगी। लोगों में परिवर्तन लाने के लिए, उनकी मनोवृत्ति में परिवर्तन लाने के लिए जरूरी है कि हम निरंतरता में कार्य करें और मनोवृत्ति में, व्यवहार में परिवर्तन आता है। आपके और मेरे जीवन काल की बात करें तो जब मैं स्कूल में था तो तब मेरे साथ कई ऐसे विद्यार्थी थे, कई ऐसे मित्र थे जिनके घर में 3-4 बहनों के बाद वो अगला भाई था। उस समय विशेष रूप से हिंदू परिवारों में मोक्ष के लिए परिवार में पुत्र का होना जरूरी समझा जाता था। 1970 के दशक में जब परिवार नियोजन की बात शुरू हुई तब हर दूसरा एडवर्टीजमेंट परिवार नियोजन का होता था। वो लाल त्रिकोण हो सकता है या फिर 2 या 3 बच्चे होते हैं घर में, अच्छे निरोध हो सकता था, दूसरी चीजें हो सकती हैं। उस समय गली में, दूसरी जगह सड़क पर जो होर्डिंग्स, बैनर्स लगे रहते थे उसमें लाल त्रिकोण, निरोध, गर्भ निरोधक और दूसरी चीजें दिखाई देती थी। आज 40-45 साल के बाद आपको किसी को बताने की जरूरत नहीं है परिवार नियोजन क्या है क्या नहीं है। आज भी आपको कुछ इस तरह के प्रोडक्ट्स के एडवर्टीजमेंट दिखाई देते होंगे, परंतु वो प्रोडक्ट प्रमोशन है, वो परिवार नियोजन के एडवर्टीजमेंट्स नहीं है। आज आपके पास पड़ोस में मेरे मित्र हो सकते हैं, आपके मित्र हो सकते हैं, मैं कई लोगों को जानता हूँ जिनके परिवार में एकमात्र लड़की है, सिंगल गर्ल चाइल्ड, और वो खुश हैं। उन्होंने लड़का होने की जो मोक्ष के लिए प्रतिबद्धता थी हिंदू समाज की, उससे मुक्ति पा ली। अगर हम निरंतरता में प्रयास करेंगे तो आपदा प्रबंधन, आपदा सुरक्षा भी लोगों के दिमाग में, लोगों के चेहरे में इसी तरह बैठ सकता है। और इसके लिए दोनों तरह से कोशिश करने की जरूरत है, सरकार की तरफ से भी और आपकी तरफ से भी। अगर हमारे प्रयास निरंतरता में और ईमानदारी से चलते हैं तो निश्चित ही हम अपने देश को आपदा सुरक्षित देश बनाने में सफल होंगे। और आपदा सुरक्षा का तात्पर्य, जैसे हमने शुरू से कहा, विकास से है। अगर हमारा क्षेत्र सुरक्षित होगा तो उसमें ज्यादा निवेश आएगा, अगर हमारा क्षेत्र असुरक्षित होगा तो वहां निवेश कोई नहीं करेगा। तो सुरक्षित क्षेत्र का संदेश देना जरूरी है विकास के लिए, और आप और हम मिलके ऐसा कर सकते हैं। चैनल को देखते रहिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।